Hello friends, foundation of R software के कोर्स में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आपको याद होगा कि पिछले लेक्चर में हम लोगों ने कैलकुलेशंस के बारे में कुछ बात करी थी और हमने ये देखा था कि जब भी हम आर सॉफ्टवेयर में स्केलर और स्केलर के बीच में कैलकुलेशन करते हैं और एक डेटा वेक्टर और स्केलर का साथ में कैलकुलेशन करते हैं तो आर हमारा किस तरीके से कार्य करता है। और आपने ये भी ऑब्जर्व किया होगा कि जिस तरीके से आर हमारे कैलकुलेशंस को कर रहा है वो बाकी सॉफ्टवेयर से थोड़ा सा अलग होता है। अब उसी बात को हम आज आगे बढ़ाते हैं और हम डेटा Vectors की बात करते हैं। जिस तरीके से हमने अपने पिछले लेक्चर में एक स्केलर और एक डेटा वेक्टर को लेकर के आपको भिन्न-भिन्न तरीके के एडिशन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, सब्ट्रैक्शन के ऑपरेशन दिखाए थे, वही कार्य आज हम आपको डेटा Vectors के साथ में करके दिखाएंगे। और हम आपको इस बात को समझाने के लिए हम छोटे-छोटे उदाहरण लेंगे और उसके द्वारा आर किस तरीके से कार्य करता है ये हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। अब ये मैं आपको पहले बता दूं कि जिस तरीके से आर हमारा डेटा Vectors के ऊपर ऑपरेशन करता है वह थोड़ा सा अलग होता है। तो मेरी एडवाइस आप सभी के लिए ये है कि ये आपके लिए ये समझना बहुत आवश्यक है कि आर किस प्रकार से कार्य कर रहा है। और जब तक कि आप ये नहीं समझेंगे कि आर किस प्रकार से कार्य कर रहा है, आपको जो अपने कैलकुलेशंस करने हैं वो आप आर को सही इंस्ट्रक्शंस के माध्यम से नहीं दे पाएंगे। और जब तक माध्यम सही आपका नहीं होगा, आप अगर किसी को गलत अगर इंस्ट्रक्शन देंगे तो वो काम गलत होगा और सही इंस्ट्रक्शन देंगे तो काम आपका सही होगा। इसलिए हमारे और आर के बीच में यह समझना बहुत आवश्यक है कि जिस तरीके से आर कार्य करता है, हमको उसी पद्धति को फॉलो करते हुए अपने कैलकुलेशंस के कमांड्स को उसी फॉर्मेट में देना पड़ेगा। और इसीलिए ये बहुत आवश्यक है कि आप इन डेटा Vectors के ऑपरेशन को अच्छे से समझें। आज का जो लेक्चर है उसमें से भी हम एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीज़न चार ऑपरेशंस की बात करेंगे। और जो हम आपको पहला ऑपरेशन लेंगे उसमें हम आपको थोड़ा सा विस्तार से समझाएंगे कि आर के अंदर ऑपरेशंस कैसे हो रहे हैं। और जब आप ये समझ जाएंगे फिर आप देखोगे कि आगे के जो भी बाकी ऑपरेशन है उसी लाइन पर हो रहे हैं, उसी सिद्धांत पर हो रहे हैं, तो आपको उनको समझने में समय बहुत कम लगेगा।
तो चलिए हम इस लेक्चर की की शुरुआत करते हैं और हम देखते हैं कि हमारे डेटा Vectors के ऊपर मैथमेटिकल ऑपरेशंस कैसे होते हैं। अब देखिए, यहाँ पर मैंने दो डेटा Vectors लिए हुए हैं आपको उदाहरण के लिए। ये है हमारा डेटा वेक्टर वन, इसको नाम दे देते हैं हम डी वी वन. इसके अंदर कितने एलिमेंट्स हैं? एक, दो, तीन, चार। और वो कौन से एलिमेंट्स हैं? दो, तीन, पाँच और सात। और ऐसे ही हमारा दूसरा डेटा वेक्टर है, इसको हम नाम दे देते हैं डी वी टू. इसमें भी हमारे पास कितने एलिमेंट्स हैं? चार, एक, दो, तीन, चार। तो दोनों डेटा Vectors में हमारे पास जो एलिमेंट्स हैं वह समान है, दोनों में चार चार एलिमेंट्स हैं। और हम यहाँ पे उनका एडिशन करना चाहते हैं, प्लस करना चाहते हैं। तो अब हम आपको यहाँ पर ये दिखाना चाहेंगे कि इनका जो एडिशन होता है उसमें ऑपरेशंस क्या होते हैं, उसके स्टेप्स क्या होते हैं। तो अब अगर हम मान लीजिए यहाँ पर हम इन्हीं डेटा Vectors को अगर हम थोड़ा सा अच्छे से लिखते हैं, डी वी वन और डी वी टू, पहला हमारा क्या है, सी टू थ्री फाइव और सेवन, और दूसरा हमारा क्या है, minus two, minus three, minus five और एट। अब देखिए, जब भी आप डेटा Vectors की बात करते हैं तो आप यहाँ पर इनकी पोजीशंस भी होती हैं। पोजीशन का मतलब ये क्या है कि जैसे कि डेटा वेक्टर वन में जो हमारा जैसे ये टू है, ये वाला टू, ये जो है, ये कहाँ पे, ये पोजीशन नंबर वन पे है, राइट। उसी तरीके से जो हमारा दूसरी वैल्यू है तीन, इसकी पोजीशन नंबर क्या है, दो है। उसी तरीके से पाँच और सात हमारे तीन और चार पोजीशन पर हैं। उसी तरीके से आप अगर देखेंगे कि दूसरे डेटा वेक्टर में जो इसकी हमारी पोजीशंस क्या-क्या हैं, ये वन, टू, थ्री और फोर, ये हमारा कहने का मतलब है। अब आप क्या चाहते हो करना, आप इसमें एडिशन करना चाहते हो। तो अब हम देखते हैं कि आर किस प्रकार से एडिशन करता है। तो आर सबसे पहले क्या करेगा, डेटा वेक्टर वन में पहली पोजीशन पर जो भी नंबर लिखा हुआ है उसको वो दूसरे डेटा वेक्टर की पहली पोजीशन पर जो नंबर लिखा हुआ है उसके साथ में ऐड कर देगा। तो अब अगर आप देखिए, अगर जो आर सॉफ्टवेयर में जो हमारा डेटा वेक्टर का कॉन्सेप्ट होता है उसके अनुसार जो पहले डेटा वेक्टर में वैल्यू क्या है दो, और दूसरे डेटा वेक्टर में पहली वैल्यू क्या है माइनस दो।
अर्थात कि डेटा वेक्टर वन और डेटा वेक्टर टू में जो पहली पोजीशन पर दो नंबर हैं वह हैं हमारे दो और माइनस दो। तो ये दोनों हमारे ऐड हो जाएंगे और यहाँ पे हमको उसका उत्तर मिल जाएगा दो प्लस माइनस दो, जो हमारा शून्य है। अब इसके बाद हमारा आर सॉफ्टवेयर आगे बढ़ेगा और वह जो हमारे डेटा वेक्टर वन में दूसरी पोजीशन पर जो नंबर दिए हुए हैं, जैसे डेटा वेक्टर वन में दूसरी पोजीशन पे हमारा है तीन और डेटा वेक्टर टू में दूसरी पोजीशन पर हमारा है माइनस तीन, इन दोनों नंबर्स को लेगा और दूसरी पोजीशन पर रखे हुए नंबर्स को वो आपस में ऐड कर देगा। तो यहाँ पर हमारा उत्तर आ जाएगा तीन प्लस माइनस तीन, जो हमारा है शून्य। अब इसके बाद में जो आर सॉफ्टवेयर हमारा आगे बढ़ेगा और जो डेटा वेक्टर वन में तीसरे नंबर पर नंबर है पाँच और डेटा वेक्टर टू में तीसरे नंबर पर जो नंबर है माइनस पाँच, उनको आपस में ऐड कर देगा। जैसे देखिए यहाँ पे प्लस हो जाएगा और ये वैल्यू क्या हो जाएगी, फाइव पाँच प्लस माइनस पाँच, जो हमारी फिर से शून्य हो जाएगी। और फाइनली जो हमारा आर है डेटा वेक्टर वन और डेटा वेक्टर टू में जो चौथे नंबर की पोजीशंस हैं वहाँ पर आएगा और उनको आपस में ऐड कर देगा। तो यहाँ पर आपको वैल्यू मिल जाएगी सेवन प्लस एट जो है फिफ्टीन, और इसीलिए आप अगर देखेंगे आपको यहाँ पर ये वैल्यूज़ मिल गई हैं और ये ऑपरेशंस हमारे हुए हैं और ये इसका स्क्रीनशॉट है। तो आपने देखा कि जब भी हम आर सॉफ्टवेयर में अपने इस डेटा वेक्टर के साथ में कैलकुलेशंस कर रहे हैं, उसमें से जो भी हमारे नंबर रिस्पेक्टिव पोजीशंस पर होते हैं, जो उनकी लोकेशन होती है कि वो पहले नंबर पे हैं, दूसरे पे हैं, तीसरे पे हैं इत्यादि, उसके अनुसार कैलकुलेशंस होते हैं। और आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि पहली पोजीशंस के ऑपरेशन साथ में होंगे, दूसरी पोजीशन के नंबर के ऑपरेशन साथ में होंगे इत्यादि। मतलब अगर आपके पास दो डेटा वेक्टर हैं तो दोनों डेटा वेक्टर में जो पहले नंबर पर पहली पोजीशन पर जो नंबर हैं उनके ऑपरेशन साथ में होंगे, दोनों डेटा वेक्टर में दूसरी पोजीशन पर जो नंबर हैं उनके ऑपरेशन साथ में होंगे। उसी तरीके से जो आगे की हमारी पोजीशंस हैं उनके ऊपर जो भी नंबर हैं वो अपनी पोजीशन के अनुसार उनके अंदर कैलकुलेशन होते जाएंगे।
अब देखिए, यहाँ तो मैंने आपको ये प्लस के बारे में बताया कि अगर दो डेटा वेक्टर के को अगर आपको ऐड करना हो तो क्या होगा, लेकिन क्या आपको नहीं लगता है कि अगर हम इसी एडिशन को अगर हम मान लीजिए सब्ट्रैक्शन में, मल्टीप्लिकेशन में, डिवीजन में, में, में अगर हम बदलते जाएं तो ऐसे ही ऑपरेशन होंगे? जी हाँ, बिल्कुल यही कॉन्सेप्ट हमारा आगे भी चलेगा। और यही बात मैंने आपको कही थी कि मैं आपको जो भी पहला उदाहरण लूँगा उसमें से मैं आपको विस्तार से बताने की कोशिश करूँगा और आगे आपको इन्हीं कॉन्सेप्ट्स को आगे कॉपी करना है। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि मैंने दोनों डेटा Vectors में जो आपके ये थे, दोनों में मैंने समान नंबर के अंक लिए थे, दोनों में चार चार वैल्यूज़ थी। अब ऐसा भी तो हो सकता है कि दोनों में हमारे पास नंबर ऑफ एलिमेंट्स अलग-अलग हों। जैसे देखिए मैंने यहाँ पे उदाहरण लिया हुआ है कि पहले डेटा वेक्टर में कितनी वैल्यू है, चार, और दूसरे डेटा वेक्टर में कितनी वैल्यू है, दो। पहले डेटा वेक्टर में वैल्यू है दो तीन पाँच सात और दूसरे डेटा वेक्टर में वैल्यू है आठ और नौ। अब जब हम दूसरे डेटा वेक्टर में यहाँ पे खाली दो वैल्यूज़ ले रहे हैं और यहाँ पे हम चार वैल्यूज़ ले रहे हैं, तो अब यहाँ पे दो ऑप्शंस हैं। यहाँ पे आप अगर देखेंगे कि दूसरे डेटा वेक्टर में, इसको हम कह देते हैं डी वी टू, इसको बोल देते हैं डी वी वन. तो डी वी टू के अंदर जितने भी हमारी संख्याएं हैं वह हमारी जो हमारे डी वी वन में संख्याएं हैं उनके एग्जैक्ट मल्टीपल हैं। अर्थात डी वी वन में कितने संख्याएं हैं, चार, और डी वी टू में कितनी संख्याएं हैं, दो। तो अगर आप दो में अगर दो का एग्जैक्ट मल्टीपल करेंगे तो कितना आंसर आ जाएगा, चार। लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि डी वी टू में दो की जगह तीन संख्याएं हो, तो आप क्या करेंगे? तो इसी बात को मैं आपको कहने की कोशिश कर रहा हूं कि हमारे पास यहाँ पे दो ऑप्शन हैं। एक डेटा वेक्टर होगा जिसकी लंबाई ज़्यादा होगी और दूसरा डेटा वेक्टर होगा जिसकी लंबाई छोटी होगी और वो पहले वाले डेटा वेक्टर के सापेक्ष में छोटी होगी। अब जो छोटी लंबाई वाला डेटा वेक्टर है उसमें भी हमारे पास दो ऑप्शंस हैं। जो उसकी लंबाई है वो बड़े वाले डेटा वेक्टर का एग्जैक्ट मल्टीपल है या ऐसा नहीं है। अब इन दोनों केसेस में हमारे कैलकुलेशंस कैसे होंगे ये मैं आपको यहाँ पर उदाहरण के द्वारा समझाने की कोशिश करता हूँ, और अगर आप इसको समझ जाएंगे तो आपको आगे जो भी हमारे कैलकुलेशंस होंगे सब्ट्रैक्शन के, डिवीजन के, मल्टीप्लिकेशन के, वो भी उसी नियम पर कार्य करते हैं।
तो अब देखिए, यहाँ पर हम आपको दो डेटा वेक्टर लेते हैं डी वी वन और डी वी टू. तो डी वी टू में और, और डी वी वन में हमारी जो जो वैल्यूज़ हैं उनको हम यहाँ पे लिख लेते हैं और साथ में जो उनकी पोजीशंस हैं उनको भी लिख लेते हैं। अब आपने देखा कि यहाँ पे डी वी वन में कौन कौन सी वैल्यू है, दो, तीन, पाँच और सात, और इनकी पोजीशन क्या है, वन, टू, थ्री और फोर। और जो हमारा डी वी टू है वहाँ पे कौन कौन सी संख्याएं हैं, आठ और नौ। और हमको करना क्या है, हमको उनको ऐड करना है। तो अब जो हमने अभी नियम समझा है कि जो भी प्रथम पोजीशन पर जो संख्या होगी वह दूसरे डेटा वेक्टर की जो प्रथम पोजीशन पर जो डेटा वेक्टर की जो वैल्यू है उसी से ऐड हो जाएगी। तो डेटा वेक्टर वन में पहली पोजीशन पर जो हमारी वैल्यू क्या है, टू, देखिए ये टू, और डेटा वेक्टर टू में जो पहली पोजीशन पे वैल्यू क्या है, आठ। अब हम दो और आठ को यहाँ पे ऐड कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा दस। अब हम उसके आगे बढ़ते हैं। डेटा वेक्टर वन में दूसरे नंबर पे पोजीशन पे कौन सी वैल्यू है, तीन, और डेटा वेक्टर टू में दूसरे नंबर पे पोजीशन पे वैल्यू कौन सी है, नौ। तो ये जो तीन और नौ दो दोनों हमारी पोजीशन नंबर टू पर वैल्यूज़ हैं दोनों डेटा वेक्टर्स में, दोनों का सम हो जाएगा थ्री प्लस नाइन और ये हो गया बारह। नाउ अब आप आगे ज़रा सोचिए क्या होगा। अब आर जब आगे बढ़ता है तो आर को यहाँ पे कंफ्यूजन हो जाता है। आर कहता है कि यहाँ तो हमारे पास आठ और नौ था, अब जब हमको यहाँ पर हम आगे आ रहे हैं तो हमको यहाँ पे कोई भी संख्या नहीं मिल रही है। तो आर क्या करेगा, आर यहाँ पे यही जो दो जो हमारी वैल्यूज़ हैं आठ और नौ, इनको यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर देगा। जो यहाँ पे ब्लैंक स्पेस थी जहाँ पे कुछ नहीं लिखा हुआ था वहाँ पर ये आठ और नौ को पूरा पूरा उठा करके, पूरा पूरा ये जो ब्लॉक है ये उठा करके यहाँ पे कॉपी कर देगा। आपको ध्यान रखना है, मैंने ब्लॉक की बात करी है। अगर यहाँ पे दो संख्याएं हैं तो यहाँ पे दो संख्याएं आएंगी, अगर और अगर पहली वाली जगह पर दो से ज़्यादा संख्याएं हैं तो उतनी संख्याएं का जो ब्लॉक आगे भी आएगा। अब, अब आर का काम थोड़ा सा आसान हो गया। अब आर ने यहाँ पर देखा कि जो भी हमारी डेटा वेक्टर वन में थर्ड नंबर पर वैल्यू थी पाँच, लेकिन थर्ड नंबर पर डेटा वेक्टर टू में यहाँ पर देखिए कोई वैल्यू नहीं थी, तो इसकी जगह अब आपने यहाँ पर वैल्यू लिख दी है आठ, और वो पाँच और आठ को ऐड कर देगा और उत्तर आ जाएगा आपका तेरह।
और जहाँ पर आपने जो चौथी जगह पर जो ये वैल्यू लिखी हुई है सात, वहाँ पर आपने आर मैंने अब उसको चौथी जगह पर दूसरे डेटा वेक्टर में लिख दिया है नौ, तो ये सात और नौ मिलाकर के बन जाएगा सोलह। और आपको यहाँ पर उत्तर मिल जाएगा दस, बारह, तेरह, सोलह। तो इस तरीके से और आपका आर काम करेगा। और देखिए यही इसका स्क्रीन शॉट भी यहाँ पर दिया हुआ है। अब ये उदाहरण लेने के बाद में हम एक और उदाहरण लेते हैं और इस उदाहरण में मैंने अपने डेटा वेक्टर वन में तो लिए हुए हैं कितने एलिमेंट्स, चार, और जो हमारा डेटा वेक्टर टू है इसमें हमने लिए हुए हैं तीन एलिमेंट्स। अब यहाँ पर आर कैसे ऑपरेट करेगा जरा इसको समझने की कोशिश करते हैं। यह भी बहुत ही आसान है। जैसे कि आपने यहाँ पे डी वी वन और डी वी टू के दोनों एलिमेंट्स लिख लिए और साथ में आपने इनकी पोजीशंस लिख ली। अब पोजीशन यहाँ पे दी है वन, टू, थ्री और फोर, राइट। अब यहाँ पे आप इसकी जब वैल्यू लिखेंगे तो क्या हो जाएगी, पहले डेटा वेक्टर की वैल्यू है दो, तीन, पाँच और सात, और दूसरे डेटा वेक्टर की क्या क्या वैल्यू है आठ, नौ और दस। अब इसमें से आपको करना है एडिशन। अब देखिए पहले वाला ही हमारा नियम लगेगा। जो भी हमारे डेटा वेक्टर वन में पहले नंबर पे वैल्यू दी है दो और डेटा वेक्टर दो में पहले नंबर पे वैल्यू दी है आठ, इनका दोनों का एडिशन हो जाएगा और यहाँ पे मुझको टू प्लस एट करके आंसर मिल जाएगा दस। फिर इसके बाद में हमारा आर सॉफ्टवेयर आगे आएगा और जो डेटा वेक्टर वन में दूसरे नंबर पर वैल्यू लिखी है और डेटा वेक्टर टू में दूसरे नंबर पर वैल्यू लिखी हुई है तीन और नौ क्रमशः, ये तीन और नौ आपस में ऐड हो जाएंगी और यह उत्तर मिल जाएगा हमको बारह। इसके बाद में फिर से हमारा आर आगे आएगा और जो डेटा वेक्टर वन में थर्ड नंबर पर वैल्यू लिखी है पाँच और डेटा वेक्टर टू में थर्ड नंबर पर वैल्यू लिखी है दस, ये दोनों ऐड हो जाएंगी और यहाँ पर मुझको मिल जाएगा पाँच प्लस दस पंद्रह। अब समस्या इसके बाद आती है। अब जब हमारा आर आगे बढ़ने की कोशिश करता है तो वो देखता है कि यहाँ पर तो कुछ नहीं लिखा हुआ है, तो फिर से क्या करेगा, ये पूरे पूरे ब्लॉक को यहाँ से कॉपी करेगा और इस पूरे पूरे ब्लॉक को यहाँ पर ऐड कर देगा। अब जब इस ब्लॉक को वो ऐड करने की कोशिश करेगा तो देखिए यहाँ पे कौन-कौन सी वैल्यूज आ जाएंगी, आठ, नौ और दस। अब आर हमारा आगे बढ़ता है और वह डेटा वेक्टर वन में जो चौथे नंबर पे पोजीशन थी, पे जो वैल्यू थी सात, उसको वो डेटा वेक्टर टू की जो पहले नंबर की वैल्यू थी आठ, उसमें इसको ऐड कर देगा और यहाँ पर आपको उत्तर मिल जाएगा सात प्लस आठ इक्वल टू पंद्रह। अब आर फिर से आगे बढ़ता है। अब आर देखता है कि यहाँ तो उसको नंबर मिल गए, डेटा वेक्टर टू में दोनों पोजीशंस पर दो नंबर लिखे हुए नौ और दस, लेकिन डेटा वेक्टर वन में यहाँ पर कोई नंबर नहीं है। अब आर यहाँ पे कंफ्यूज हो जाता है। वो अगर यहाँ पे कुछ करने की कोशिश करेगा तो क्या करेगा उसको खुद नहीं पता है, क्योंकि नौ और दस को वो किन संख्याओं में जोड़ेगा उसको नहीं पता है। तो इस कारण से आर यहाँ पे रुक जाता है और यह आपको एक वार्निंग मैसेज देता है। और वार्निंग मैसेज आप अगर पढ़ने की कोशिश करिए साधारण सी भाषा में तो क्या लिखी है, longer object length is not a multiple of of shorter object length. अर्थात आपके ऑब्जेक्ट क्या थे यहाँ से, डी वी वन और D V two. D V one की लंबाई कितनी है चार और डी वी टू की लंबाई कितनी है तीन। तो ये आपको समझाने की कोशिश कर रहा है कि जो आपका डेटा वेक्टर या जो ऑब्जेक्ट है छोटी लंबाई का है, उसकी लंबाई दूसरे डेटा वेक्टर की लंबाई का एग्जैक्ट मल्टीपल नहीं है। एग्जैक्ट मल्टीपल का मतलब क्या होता है, जैसे तीन का जो एग्जैक्ट मल्टीपल अगर हम दो से करेंगे तो क्या हो जाएगा, थ्री इंटू टू सिक्स, तीन से करेंगे तो थ्री इंटू थ्री नाइन। तो अगर आपके डेटा वेक्टर में छः या नौ एलिमेंट्स होते पहले वाले डेटा वेक्टर में और दूसरे में अगर आठ नौ दस होते तब ये समस्या नहीं आती। तो यह आपको आर समझाने की कोशिश कर रहा है कि भाई आप देख लीजिए मैंने आपका कार्य तो कर दिया है, लेकिन मैं आपको यहाँ पर एक वार्निंग भी दे रहा हूँ। आप ये देख लीजिए कि ये जो भी यहाँ पर हो रहा है ये आपकी इच्छा से हो रहा है या आपने कोई प्रोग्राम में गलती करी है उसके कारण हो रहा है। और इसको देखने के बाद में आपको समझ में आ जाएगा कि जो भी कुछ हो रहा है वह प्रोग्राम के अंतर्गत होना चाहिए या कहीं पे कुछ प्रोग्रामिंग में मिस्टेक हो गई है उसके कारण हुआ है। तो आप इसको क्रॉस चेक कर लिए, उसके बाद आका, आगे का जो फैसला है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो देखिए ये इसका स्क्रीनशॉट भी है। अब हम आपको एक काम करते हैं, आगे बढ़ने के पहले हम आपको ज़रा इनको आर कंसोल में भी करके दिखा देते हैं, सो that कि आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ जाना चाहिए कि ये कैसे कार्य करते हैं। तो अब हम देख लीजिए यहाँ पे अगर हम दो कोई डेटा वेक्टर ले लेते हैं C one two three four और हम ले लेते हैं यहाँ पे सी से सिक्स सेवन एट नाइन और हम दोनों को ऐड करते हैं। तो अब देखिए क्या हो जाएगा, डेटा वेक्टर वन में पहली पोजीशन पे क्या है वन और दूसरे डेटा वेक्टर में पहली पोजीशन पे क्या है छः, तो ये एक और छः ऐड हो जाएंगे। पहले डेटा वेक्टर में दूसरी पोजीशन पे क्या है दो और दूसरे डेटा वेक्टर में है सात, तो ये दो और सात ऐड हो जाएंगे। पहले डेटा वेक्टर में तीसरी पोजीशन पर नंबर है तीन, ये दूसरे डेटा वेक्टर की तीसरी पोजीशन पर जो नंबर है आठ वहाँ पर ऐड हो जाएगा, और ये चार डेटा वेक्टर वन में चौथी पोजीशन पे जो नंबर है वो हमारा डेटा वेक्टर टू की चौथी पोजीशन पे जो नंबर है उससे ऐड हो जाएगा और आप देखेंगे आपको उत्तर मिल जाएगा सात नौ ग्यारह तेरह। क्यों? एक और छः सात, दो और सात नौ, तीन और आठ ग्यारह और चार और नौ तेरह। अब इसी में हम एक काम करते हैं, हम ज़रा से इसकी लंबाई को कम कर देते हैं और हम इसको एग्जैक्ट मल्टीपल कर देते हैं। तो पहले एलिमेंट, पहले डेटा वेक्टर में हमारे पास चार एलिमेंट हैं, एक दो तीन चार, और दूसरे डेटा एलिमेंट में हमारे पास हैं छः और सात। अब जब इसको हम ऑपरेट करेंगे तो देखिए क्या होगा, ये छः और सात दोनों एक और दो के ऊपर पहले ऑपरेट होंगे और फिर से वो छः और सात तीन और चार के ऊपर ऑपरेट हो जाएंगे। तो हमको क्या मिल जाएगा, एक प्लस छः सात, दो प्लस सात नौ, और फिर से तीन और चार में छः और सात का ऐड हो जाएगा, तो तीन प्लस छः नौ और चार और सात ग्यारह। और इसी तरीके से अगर हम मान लीजिए इसमें से हम कुछ ऐसा करते हैं कि दूसरे डेटा वेक्टर में हम करते हैं तीन एलिमेंट्स और पहले डेटा वेक्टर में चार एलिमेंट्स, तो एग्जैक्ट मल्टीपल ये नहीं है। अब इसमें से क्या होगा, ये जो छः सात आठ हैं ये आपके एक दो तीन के साथ में क्रमशः आकर के ऐड हो जाएंगे और जो चौथा नंबर है इसकी वैल्यू है चार, वो आपके दूसरे डेटा वेक्टर की पहली वैल्यू के साथ में ऐड हो जाएगा। लेकिन सात और आठ को ऐड करने के लिए डेटा वेक्टर में कोई वैल्यू नहीं है, तो ये आपको वार्निंग दे देगा। और आप जब इसका रिजल्ट देखेंगे कुछ कुछ ऐसा जाएगा, सात नौ ग्यारह दस, सात कहाँ से आया, एक और छः सात, दो और सात यह दो और ये वाला सात मिलके नौ, तीन और आठ ग्यारह, और उसके बाद में चार और ये वाला छः मिलके दस। और लेकिन साथ में ये आपको वार्निंग मैसेज भी दे रहा है कि long longer object length is not a multiple of the shorter object length. इसको आपको देखना पड़ेगा और ये इंश्योर करना है कि आप यही चाहते थे।
तो अब देखिए, ये वाला एडिशन को समझने के बाद में अब हम आपको सब्ट्रैक्शन के बारे में बात करते हैं। अब आपको नहीं लगता कि जब आपको एडिशन के सारे सारे बेसिक फंडामेंटल समझ में आ गए हैं तो ये सब्ट्रैक्शन को समझना आपके लिए बहुत ही आसान होगा? तो चलिए अब हम पहला केस लेते हैं जहाँ पर हम दोनों डेटा वेक्टर को एक समान लेंथ का ले रहे हैं। तो पहले डेटा वेक्टर में आप मान लीजिए डी वी वन, इसमें हमारे पास चार एलिमेंट हैं, दो तीन पाँच और सात, और दूसरा एलिमेंट जो हमारा डेटा वेक्टर है डी वी टू, इसमें भी हमारे पास चार एलिमेंट हैं, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस पाँच और आठ। अब इसमें से देखिए जो डी वी वन में पहली पोजीशन पे नंबर है दो और डी वी टू में पहली पोजीशन पे नंबर है माइनस दो, ये हमारे एक साथ ऑपरेट होंगे और इसका ऑपरेशन देखिए क्या हो जाएगा, दो माइनस माइनस दो, और ये हमारा चार के बराबर आ जाएगा। उसी तरीके से हम जब आगे बढ़ते हैं तो डी वी वन में दूसरी पोजीशन पे हमारा नंबर है तीन और डी वी टू में दूसरी पोजीशन पे नंबर हमारा है माइनस तीन। अब ये और ये आपस में सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे और आपको देखिए यहाँ पर ये ऑपरेशन मिल जाएगा थ्री माइनस माइनस थ्री और जिसका उत्तर आ जाएगा छः। अब उसी तरीके से आर हमारा आगे बढ़ने की कोशिश करता है और उसको डी वी वन में थर्ड पोजीशन पर नंबर मिल जाएगा पाँच, जो ये है, और डी वी टू में थर्ड पोजीशन पे जो नंबर मिल जाएगा माइनस पाँच। तो ये देखिए क्या है, माइनस पाँच। तो इनका जो ऑपरेशन हो जाएगा, दोनों सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे और आपको उत्तर मिल जाएगा दस। अब उसी तरीके से अब, अब हमारा डी वी वन में जो चौथी पोजीशन पे जो नंबर है सात और डी वी टू में चौथी पोजीशन पे जो नंबर है आठ, ये आपस में ऑपरेट हो जाएंगे तो सेवन माइनस एट और आपको उत्तर मिल जाएगा माइनस वन। तो आपने देखा एग्जैक्टली वही काम तो हो रहा है जिस तरीके से आपने एडिशन में किया था कि जिस पोजीशन पर जो नंबर है वह अपने डेटा वेक्टर में जो बाकी डेटा वेक्टर्स में जो पोजीशंस हैं उनके साथ में उसका ऑपरेशन होता है। इसमें भी आपने देखा कि डेटा वेक्टर वन और टू में जो पहली पोजीशन पे नंबर है उनका सब्ट्रैक्शन हुआ, जो दूसरी पोजीशन पे नंबर है उनका सब्ट्रैक्शन हुआ, उसी तरीके से जो तीसरी और चौथी पोजीशन पे जो नंबर हैं उनका आपस में सब्ट्रैक्शन हुआ। तो यही प्रोसेस हमारी आगे बढ़ती जाती है बस। अब हम एक और केस लेते हैं, जैसा मैंने एडिशन के केस में लिया था कि हम यहाँ पे आपको जो दूसरा डेटा वेक्टर है उसकी हम लंबाई कम कर देते हैं। तो पहला केस हम लेंगे जहाँ पे एग्जैक्ट मल्टीपल है और, और दूसरे केस में हम जहाँ पे एग्जैक्ट मल्टीपल नहीं है उसको लेने की कोशिश करते हैं। तो अब आप देखिए जो मेरा पहला डेटा वेक्टर है ये हमारा क्या है, डी वी वन, इसमें कितने एलिमेंट्स हैं, चार, बारह, तेरह, पंद्रह और सत्रह। और जो हमारा दूसरा एलिमेंट है, दूसरा डेटा वेक्टर है डी वी टू, इसमें कितने एलिमेंट हैं? दो, आठ और नौ। तो इसमें भी देखिए क्या होगा, अगर आप उसी तरह का ऑपरेशन अगर देखने की कोशिश करिए, अगर डी वी वन और डी वी टू, इसमें से जो उनकी पोजीशन एलिमेंट की लिख लीजिए, एक, दो, तीन और हेयर चार और यहाँ पे चार। तो डी वी वन में कौन कौन सी वैल्यू हैं? बारह, तेरह, पंद्रह और सत्रह। और उसके बाद में अब डी वी टू में कौन कौन सी वैल्यूज़ हैं? आठ और नौ। तो सबसे पहले ये वाला जो ब्लॉक है ये हमारा ऑपरेट हो जाएगा और इसमें से हमको सब्ट्रैक्ट करना है तो बारह में से आठ गया और तेरह में से नौ का हमारा जो ऑपरेशन हो जाएगा। अब उसके आगे आने के लिए आर को थोड़ा सा कन्फ्यूजन हुआ कि आर अगर आगे आता है तो यहाँ पर तो पंद्रह और सत्रह दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे कुछ नहीं दिया हुआ है, तो उसने इसी ब्लॉक को यहाँ पर उठा करके कॉपी कर दिया और इसने यहाँ पे आठ और नौ लिख दिया। और उसके बाद उसने फिर जो भी तीसरे नंबर पे दो एलिमेंट थे पंद्रह और आठ, उनको सब्ट्रैक्ट कर दिया और फिर जो चौथे नंबर पे जो एलिमेंट थे सत्रह और नौ, उसको उसने सब्ट्रैक्ट कर दिया। और यही वाला देखिए ऑपरेशन आपको स्क्रीनशॉट में भी यहाँ पे दिखाया गया है और इसका जो उत्तर आ जाएगा, बारह में से आठ गया चार, तेरह में से नौ गया चार, पंद्रह में से आठ गया सात और सत्रह में से नौ गया आठ। और यही देखिए वैल्यूज़ आपको यहाँ पर दी हुई हैं, यहाँ पर या यहाँ पर। अब आप देख सकते हैं कि इसमें तो कोई ऐसी बड़ी बात नहीं थी, ये तो बहुत ही आसान काम था और ये बिल्कुल वैसा ही है जैसा आपने एडिशन के केस में किया है। चलिए अब हम आपको एक और उदाहरण लेते हैं जहाँ पर हमारे पास जो पहला डेटा वेक्टर है डी वी वन, उसको हम नाम दे देते हैं। इसमें हमारे पास कितने एलिमेंट हैं? चार, बारह, तेरह, पंद्रह और सत्रह। और जो हमारा दूसरा डेटा वेक्टर है उसके अंदर कितने एलिमेंट हैं? तीन। इसको हम नाम दे देते हैं डी वी टू। तो इसके अंदर भी देखिए हमारा ऐसे ही होगा कि अगर हम डी वी वन और डी वी टू को अगर हम यहाँ पर लिखने की कोशिश करते हैं तो ये हमारे बारह, तेरह, पंद्रह, सत्रह आ गए और डी वी टू के आ गए आठ, नौ और दस। तो ये वाला ब्लॉक तो हमारा पहले ऑपरेट हो जाएगा कि बारह में से आठ गया, तेरह में से नौ गया और पंद्रह में से दस गया, लाइक this, जैसे ये है। और उसके बाद में फिर ये जो हमारा आठ, नौ और दस का जो ब्लॉक है ये वाला, ये हमारा पूरा पूरा यहाँ पर फिर से कॉपी हो जाएगा आठ, नौ और दस। तो अब ये सत्रह में से आठ को तो घटा देगा, लेकिन नौ और दस को घटाने के लिए उसको यहाँ पे कुछ नहीं मिलेगा, इसलिए आर कंफ्यूज हो जाएगा और अब वो आपको कह देगा कि भाई यहाँ पर एक वार्निंग मैसेज है। और वार्निंग मैसेज क्या है? वही है कि आप यहाँ पे ध्यान दीजिए कि आपके दो डेटा वेक्टर हैं, उनकी जो लंबाई है वो बराबर नहीं है, लेकिन साथ में जो छोटे डेटा वेक्टर की लंबाई है वो बड़े डेटा वेक्टर की लंबाई का एग्जैक्ट मल्टीपल नहीं है।
और उसी तरह का आपको यहाँ पर आपको उत्तर मिल जाएगा। बारह में से आठ गया चार, तेरह में से नौ गया चार, पंद्रह में से दस गया पाँच और सत्रह में से आठ गया नौ। और ये जो उत्तर देखिए आपको यहाँ भी दिया हुआ है और यही उत्तर आपको यहाँ भी दिया हुआ है। तो अब हम आपको ज़रा सा ये ऑपरेशन आपको हम आर सॉफ्टवेयर के अंदर भी करके दिखा देते हैं, जिससे कि आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ जाना चाहिए। अब अगर मान लीजिए हम एक डेटा वेक्टर लेते हैं दस, ग्यारह, बारह, तेरह और उसमें से हम यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करते हैं सी here C C here यहाँ पे आप वैल्यू ले लिए तीन छः एक दो। अब आप इसको जब आप सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या होगा, ये तीन छः एक दो ये पूरा पूरा उठ के यहाँ पे आएगा और जो इनकी रिस्पेक्टिव पोजीशंस हैं दस ग्यारह बारह तेरह उनसे ये इन नंबर को सब्ट्रैक्ट कर देगा। तो देखिए आप इंटर करिए तो क्या आ जाएगा, दस में से तीन गया सात, ग्यारह में से छः गया पाँच, बारह में से एक गया ग्यारह और तेरह में से दो गया तो भी ग्यारह आया। तो देखिए दोनों वैल्यूज़ ग्यारह हैं लेकिन ये अलग अलग ऑपरेशन से आ रही हैं, तो ये आपको ध्यान में रखना है। अब इसी में अगर हम दूसरे डेटा वेक्टर की की लंबाई को कम कर देते हैं और एग्जैक्ट मल्टीपल करते हैं तो आप देखिए आपको उत्तर क्या आ जाएगा। ये जो दूसरे डेटा वेक्टर में है तीन और छः, तो सबसे पहले दस और ग्यारह में से तीन छः घट जाएगा, उत्तर आ जाएगा सात और पाँच, और फिर से हमारा तीन छः उठ करके आएगा और वो बारह और तेरह में से उसको घटा देगा तो हमारा उत्तर आ जाएगा नौ और सात। और इसी में अगर हम मान लीजिए कि अपने दूसरे डेटा वेक्टर की लंबाई को कर देते हैं तीन और पहले वाले डेटा वेक्टर की लंबाई को रखा है चार, और अगर हम इसको एंटर करेंगे तो क्या होगा, ये तीन छः एक उठ करके आएगा और ये दस ग्यारह बारह में से सब्ट्रैक्ट हो जाएगा और उसके बाद ये जो चौथा नंबर बचेगा थर्टीन, इसमें से हमारा तीन सब्ट्रैक्ट हो जाएगा और बाकी नंबर्स के बारे में वो हमको वार्निंग दे देगा। तो देखिए दस ग्यारह बारह में से जब आप तीन छः एक को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो उत्तर आएगा सात पाँच ग्यारह, और तेरह में से जब आप तीन को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो उत्तर आएगा दस, लेकिन साथ में इसके बाद आगे करने को कुछ नहीं है तो आर ने आपको वार्निंग मैसेज भी दे दिया। तो आपने देखा कि आर बिल्कुल वैसे ही काम कर रहा है जैसे हम लोगों ने यहाँ पे अभी समझने की कोशिश करी है। तो अब आपने एडिशन और सब्ट्रैक्शन दोनों समझ लिया। अब हम आपको मल्टीप्लिकेशन की ओर लेकर के चलते हैं और यही वाले जो हमने जिस तरीके के ऑपरेशंस अभी किए हैं इनको हम यहाँ पे करने की कोशिश करेंगे, लेकिन हम वहाँ पे मल्टीप्लिकेशन करेंगे। तो मल्टीप्लिकेशन का तो साइन पता है आपको कि ये स्टार साइन होता है। अब हमने यहाँ पे देखिए दो डेटा वेक्टर ले लिए, आप उसको नाम दे दिए डी वी वन और से डी वी टू।
और दोनों डेटा वेक्टर में कितने एलिमेंट्स हैं? चार चार एलिमेंट हैं। तो अब इसमें से भी देखिए यही कार हो जाएगा। अगर हम कहें कि डी वी वन और डी वी टू को अगर हम यहाँ पे लिखते हैं और साथ में इनकी पोजीशंस को लिखते हैं तो डी वी वन में हमारे पास क्या क्या एलिमेंट्स हैं? दो, तीन, पाँच, सात। और डी वी टू में क्या एलिमेंट्स हैं? माइनस दो, माइनस तीन, माइनस पाँच और आठ। तो बस जब हम इसको मल्टीप्लाई करने की कोशिश करेंगे तो दो और माइनस दो आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, तीन और माइनस तीन आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, पाँच और माइनस पाँच आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे और सात और आठ आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, जो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। और आप अगर देखेंगे कि इसमें से जो position number one, two, three, four इनकी हैं, तो दोनों वेक्टर्स में जो भी पहली पोजीशन पे नंबर थे वो आपस में मल्टीप्लाई हुए, जो हमारे दूसरी पोजीशन पे नंबर थे तीन और माइनस तीन ये हमारे मल्टीप्लाई हुए, और तीसरे नंबर पे जो एलिमेंट्स थे वो हमारे आपस में मल्टीप्लाई हुए, और चौथे नंबर पर या जो चौथी पोजीशन पे जो हमारे नंबर थे सात और आठ ये हमारे आपस में मल्टीप्लाई हुए। इसका उत्तर आपको क्या मिल जाएगा? दो इंटू दो into two is minus four, three into three is minus nine, five into minus five is minus twenty five और seven into eight is fifty six. तो ये देखिए यही उत्तर आपको यहाँ पर दिया हुआ है और जो उसका स्क्रीनशॉट है यहाँ भी दिया हुआ है। अब हम अपना उदाहरण को उसी तरीके से चेंज करते हैं कि जैसा मैंने एडिशन और सब्ट्रैक्शन में किया था कि अब हम यहाँ पे जो दूसरा डेटा वेक्टर है उसकी हम लंबाई को छोटा कर देंगे। तो पहला जो हमारा डेटा वेक्टर है वन, उसमें उसमें से मैंने रखे हैं चार एलिमेंट्स, दो, तीन, पाँच और सात, और दूसरे वाले में हमने दो एलिमेंट रखे हैं आठ और नौ। तो देखिए यहाँ भी हमारे पास वही कार्य होगा। हम हम जब दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो डी वी टू के जो दोनों एलिमेंट्स हैं आठ और नौ, ये उठ करके सबसे पहले पहले डेटा वेक्टर में आएंगे और दो और तीन के साथ में उनका मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, तो दो इंटू आठ हो जाएगा और तीन इंटू नौ हो जाएगा। और फिर उसके बाद दूसरे स्टेप में जब होगा तो फिर से आठ और नौ यहाँ से उठेंगे, लेकिन वो यहाँ पर आ करके पाँच और सात में मल्टीप्लाई कर देंगे, तो पाँच और आठ का मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा और सात और नौ का मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, और जो हमको उत्तर है ये sixteen, twenty seven, forty, sixty three मिल जाएगा। और इसमें से भी आप अगर ऑपरेशन देखिए तो बिल्कुल वही ऑपरेशन हुआ है कि, कि कैसा मैंने पहले केस में किया था कि आपने यहाँ पे अपनी ये लिखी पोजीशन और यहाँ वन, टू, थ्री, फोर और यहाँ पे आपने लिखा अपना डी वी वन और डी वी टू। तो देखिए दो, तीन, पाँच और सात को लिखा और यहाँ पे आपने लिखा आठ और नौ, तो आठ और नौ यहाँ पर हमारे मल्टीप्लाई हो गए। उसके बाद में हमारे पास यहाँ पे कुछ नहीं बचा, तो इसने आठ और नौ को उठा करके यहाँ पे फिर से कॉपी कर दिया आठ और नौ, और इनका हमारा आपस में मल्टीप्लिकेशन हो गया।
और उत्तर आपका देखिए यही आ गया जो आप यहाँ से निकालेंगे कि two into eight is sixteen, three into nine is twenty seven, five into eight is forty and seven into nine is sixty three. अब इसी कार्य को अगर हम फिर से रिपीट करना चाहें, अब लेकिन मैंने अपने उदाहरण में दूसरे डेटा वेक्टर में डी वी टू में मैंने तीन एलिमेंट्स रख दिए और डी वी वन में मैंने चार एलिमेंट्स रख दिए। तो यहाँ भी हमारा उसी तरह का ऑपरेशन होगा कि अगर हम यहाँ पर अगर हम लिख देते हैं पोजीशंस और यहाँ पे हम कर देते हैं डी वी वन और डी वी टू, तो पहले डेटा वेक्टर हमारी वैल्यूज हैं दो, तीन, पाँच और सात और दूसरे में है आठ, नौ और दस। तो सबसे पहले हमारा इन तीन वैल्यूज़ का आपस में ऑपरेशन हो जाएगा और इनका मल्टीप्लिकेशन हो गया two into eight is sixteen, three into nine is twenty seven, five into ten is fifty. अब उसके बाद जब हमारा आर आगे आने की, की कोशिश करता है तो उसको यहाँ पे कुछ नहीं मिलता है। तो ये क्या करेगा, इसी आठ नौ दस को यहाँ पर इसने उठा के कॉपी कर दिया, आठ नौ और दस। तो उसने सेवन और एट को तो उसने मल्टीप्लाई कर दिया, लेकिन जब ये नाइन को मल्टीप्लाई करने चला तो उसको डेटा वेक्टर वन में यहाँ पे कोई वैल्यू नहीं मिली। तो ये क्या करेगा, ये कंफ्यूज हो गया और इसने खाली आपको सेवन इंटू एट को फिफ्टी सिक्स करके यहाँ पे उसने कुछ भी नहीं किया। लेकिन साथ में उसने आपको यहाँ पे वार्निंग दे दी कि जो आपका उत्तर आया है सिक्सटीन ट्वेंटी सेवन फिफ्टी फिफ्टी सिक्स, ये देखिए यहाँ भी उत्तर आया है और यही आपका स्क्रीनशॉट में भी दिया हुआ है, लेकिन साथ में वार्निंग भी है कि आपका जो भी दूसरा डेटा वेक्टर है जो, जो पहले वाले डेटा वेक्टर्स से कम लेंथ का है उसकी लंबाई पहले वाले डेटा वेक्टर की लंबाई की एग्जैक्ट मल्टीपल नहीं है। अब ये आपका कार्य है कि आप अपने प्रोग्रामिंग में देखिए कि आपने ये गलती करी है या ये आपकी आवश्यकता थी, उसके अनुसार आप अपना फैसला करिए और आगे बढ़िए। हम आपको यहाँ पे एक बार इसी कार्य को आर सॉफ्टवेयर में करके भी हम आपको दिखाते हैं। अगर हम यहाँ पे मान लीजिए कि कोई वैल्यू लेते हैं टू, थ्री, फोर और फाइव, और उसको अगर हम मान लीजिए कि अगर हम फाइव, सिक्स, सेवन और एट से मल्टीप्लाई करते हैं तो देखिए क्या आएगा। आपको क्या उम्मीद है यहाँ पे क्या आएगा, चलिए देखते हैं। ये तो एरर आ गई। ये क्यों हुआ? क्योंकि मैंने यहाँ पे स्मॉल सी की जगह कैपिटल सी लिया हुआ है। अब इसको हम ठीक कर लेते हैं, चलिए कोई बात नहीं। अब, अब हम देखते हैं हमारा उत्तर क्या आता है। अब आपने देखा कि ये पाँच छः सात आठ ये जो भी कुछ है ये आपके दो तीन चार पाँच के जो नंबर हैं इनकी जो रिस्पेक्टिव पोजीशंस हैं वहाँ पर आके आपस में मल्टीप्लाई हो जाता है। ये दो जो पहली पहले नंबर पर है वो हमारे दूसरे डेटा वेक्टर के पहले नंबर पर जो वैल्यू है पाँच उससे मल्टीप्लाई हो गया। दूसरे नंबर की वैल्यू है तीन और दूसरे नंबर की वैल्यू दूसरे डेटा वेक्टर में है छः, वहाँ से मल्टीप्लाई हो गया। उसी तरीके से सात और आठ को जो पहले डेटा वेक्टर की तीसरी और चौथी पोजीशन पे जो वैल्यूज़ हैं उनसे मल्टीप्लाई कर दिया और आपका ये उत्तर आ गया।
अब हम इसी सवाल को थोड़ा सा बदलते हैं और हम इसमें से अपने दूसरे डेटा वेक्टर में खाली दो एलिमेंट्स लेकर के आते हैं। तो आप ये देखेंगे कि दूसरे डेटा वेक्टर में अब हमारे पास एलिमेंट्स हैं पाँच और छः। तो ये पाँच और छः यहाँ से उठे और दो और तीन के साथ में इनका मल्टीप्लिकेशन हो गया। तो ये टू टू इंटू फाइव हमारा हो गया टेन और थ्री इंटू सिक्स हमारा हो गया एटीन। और फिर से हमारा पाँच और छः उठा और ये उसने तीसरे और चौथे नंबर पर लिखी हुई संख्याओं से उसको मल्टीप्लाई कर दिया। तो फोर इंटू फाइव हो गया ट्वेंटी और फाइव इंटू सिक्स कितना हो गया थर्टी। अब अगर इसी में अगर हम अपनी इसकी लंबाई को एग्जैक्ट मल्टीपल नहीं रखते हैं और दूसरे डेटा वेक्टर में हम कर देते हैं तीन संख्याएँ और पहले डेटा वेक्टर में कर देते हैं चार संख्याएँ। अब हम देखें कि मल्टीप्लाई करें तो क्या होगा, तो ये पाँच छः और सात है, ये हमारी जो पहली तीन पोजीशन पे नंबर हैं डेटा वेक्टर वन में दो तीन चार उनके साथ में मल्टीप्लाई हो जाएगा। और जो चौथा नंबर है पाँच, वो हमारा इस दूसरे डेटा वेक्टर में जो लिखा हुआ है पहले पोजीशन पर पाँच, उसके साथ में मल्टीप्लाई हो जाएगा, लेकिन उसके बाद में वो आपको वार्निंग दे देगा। तो पाँच छः सात को आप जब दो तीन चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा दस अट्ठारह अट्ठाईस क्रमशः, और जब पाँच को आप पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा उत्तर पच्चीस। लेकिन साथ में देखिए इसने आपको वार्निंग भी दे दी कि यहाँ पर आप कुछ गलती कर रहे हो, और गलती यही है कि जो दूसरा डेटा वेक्टर है जिसकी लंबाई तीन है और जो पहला डेटा वेक्टर है उसकी लंबाई चार है, तो तीन चार का एग्जैक्ट मल्टीपल नहीं है। अब हम आपको अंत में डिवीज़न के बारे में बताते हैं, लेकिन मुझको पूरी उम्मीद है कि अब तक आपको डिवीज़न समझ में आ गया होगा कि हम उसमें से किस प्रकार से इसको करने वाले हैं। तो हम भी यहाँ पे उसी तरह के तीन तरीके के उदाहरण लेंगे। तो पहला उदाहरण में हमने कहा कि जो हमारा डी वी वन है पहला डेटा वेक्टर, उसके अंदर चार वैल्यूज़ हैं चौबीस बीस आठ सोलह, और जो हमारा डी वी टू दूसरा वेक्टर है उसके अंदर भी उतनी ही वैल्यू है चार, तीन चार दो और आठ। तो इसमें भी यही होगा कि जो हमारे फर्स्ट पोजीशन पर वैल्यूज़ हैं चौबीस और तीन, ये आपस में देखिए डिवाइड हो जाएंगी और उत्तर आ जाएगा आठ। उसी तरीके से आप अगर आगे आते हो तो जो दूसरे नंबर पे वैल्यू दी है डेटा वेक्टर वन में बीस और डेटा वेक्टर टू में चार, ये आपस में डिवाइड हो जाएंगी और आपको उत्तर मिल जाएगा ट्वेंटी डिवाइडेड बाई फोर पाँच। उसी तरह से आप जब आगे बढ़ेंगे तो आपको डेटा वेक्टर वन और टू में जो तीसरे नंबर पे पोजीशन है आठ और दो क्रमशः, ये आपको डिवाइड हो जाएंगी और आपको उत्तर मिल जाएगा आठ डिवाइडेड बाई टू चार। और उसी तरीके से अंततः आपको जो भी डेटा वेक्टर में चौथे नंबर पे वैल्यू है सोलह और डेटा वेक्टर टू में चौथे नंबर वैल्यू है आठ, ये आपकी मल्टीप्लाई हो जाएंगी और आपको उत्तर मिल जाएगा सोलह डिवाइडेड बाई आठ जो है दो। तो यही ऑपरेशन देखिए आपको स्क्रीनशॉट भी यहाँ, यहाँ पे दिखाया गया है कि आप इसको आर सॉफ्टवेयर में करेंगे तो आपको ऐसे दिखाई देगा।
अब हम उसी अपने उदाहरण को फिर से यहाँ पे रिपीट करते हैं और हम अपने दूसरे डेटा वेक्टर में जो हमारा डी वी टू है वहाँ पे खाली दो वैल्यू लेते हैं, चार और दो, और जो हमारा डी वी वन है यहाँ पे हमारे पास चार वैल्यूज़ है, चौबीस, बीस, आठ और सोलह। अब देखिए यहाँ पर भी एग्जैक्टली वही काम होगा कि अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो यहाँ पे अगर हम लिख लें पोजीशंस वन टू थ्री फोर और यहाँ पे आपका डी वी वन है और डी वी टू है, तो डी वी वन में वैल्यू आ गई चौबीस, बीस, आठ, सोलह। अब जो डी वी टू में वैल्यू है चार और दो, तो आपको करना है डिवाइड। तो सबसे पहले तो आपका ये वाला जो ब्लॉक है ये आपका ऑपरेट हो जाएगा और 24 डिवाइडेड बाई 4 ये और ये आपस में हो जाएंगे, उत्तर आ जाएगा छः, 20 डिवाइडेड बाई 2 उत्तर आ जाएगा 10। अब उसके बाद में जब जब आर आगे बढ़ने की कोशिश करता है तो उसको यहाँ पे कुछ नहीं मिलता है, तो उसने क्या किया, इन्हीं चार और दो को यहाँ पर कॉपी कर दिया। अब उसने एट और फोर को उसने डिवाइड कर दिया तो उत्तर आ गया दो, और सोलह और दो को उसने डिवाइड कर दिया उत्तर आ गया आठ। तो देखिए यही उत्तर तो आपका यहाँ भी लिखा हुआ है और यही उत्तर स्क्रीनशॉट में भी आया है और यही ऑपरेशन आपने करे हैं। तो इस तरीके से हमारा आर यहाँ पर डिवीजन करता है। अब हम अपना अंतिम उदाहरण लेते हैं और यहाँ पर हम अपने डेटा वेक्टर वन में लेते हैं चार एलिमेंट चौबीस, बीस, आठ और सोलह, और डेटा वेक्टर टू में हम अपने लेते हैं चार, दो और आठ। तो यहाँ भी देखिए वही कार्य होगा। आपका ये जो चार, दो और आठ है ये यहाँ से उठ करके जो आपके डेटा वेक्टर वन में तीन एलिमेंट्स हैं, पहले तीन एलिमेंट्स, पहली, दूसरी और तीसरी पोजीशन पर, उनके साथ में इनका ऑपरेशन हो जाएगा। जो चौबीस डिवाइडेड बाई चार, बीस डिवाइडेड बाई दो, आठ डिवाइडेड बाई आठ, और उसके बाद में उसको कुछ नहीं मिलेगा तो ये फिर से यहाँ पर उठ के आएगा तो इसको पहली पोजीशन तो मिल जाएगी सोलह, लेकिन आगे की कुछ नहीं मिलेगी, तो सोलह और चार का डिवीज़न हो जाएगा, और लेकिन बाकी इसके आगे कुछ नहीं है तो आर, तो यहाँ पर आर रुक जाएगा, और लेकिन साथ में वो आपको वार्निंग मैसेज भी दे देगा। तो आप अगर इसका कैलकुलेशन करेंगे तो एक यही उत्तर आएगा। चौबीस को अगर आप चार से डिवाइड करेंगे तो छः, बीस को दो से डिवाइड करेंगे तो दस, आठ को आठ से डिवाइड करेंगे तो एक, और चार और सोलह को चार से डिवाइड करेंगे तो उत्तर आएगा चार। और यही देखिए आपका स्क्रीनशॉट भी है। तो देखिए चलिए हम आपको ये वाले ऑपरेशन भी एक बार आर सॉफ्टवेयर में करके दिखा देते हैं, सो that कि आपका कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि ये ऐसे ही काम करेगा। अब हम मान लीजिए यहाँ पे हम अपने अगर कोई चार वेक्टर लेते हैं, चार, छः से आठ, बारह, और इसको हम डिवाइड करते हैं मान लीजिए किसी डेटा वेक्टर से दो, तीन, चार और से छः। अब आप इसको डिवाइड करेंगे तो आपका देखिए क्या उत्तर आएगा, दो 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 दो। क्यों आएगा ये दो? आपको लगता है कि ये दो कहाँ से आया, इसीलिए मैंने ये जान करके उदाहरण लिया है जैसे कि आप समझ आए कि कौन सा दो कहाँ से आ रहा है। जब आप इस चार को इस दो से डिवाइड करेंगे तो ये वाला दो आएगा, और जब आप इस छः को आप इस तीन से डिवाइड करेंगे तो आपको ये वाला दो आएगा, और जब आठ को आप इस चार से डिवाइड करेंगे तो ये वाला दो आएगा, और बारह को जब आप इस छः से डिवाइड करेंगे तो ये आपको ये वाला दो आएगा। चलिए हम इसको बदल देते हैं सो that कि आपको इसमें से कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो हम यहाँ पे कर देते हैं चौदह, यहाँ पे हम कर देते हैं मान लीजिए छत्तीस, यहाँ पे हम कर देते हैं मान लीजिए अट्ठाईस, और यहाँ पे हम कर रहने देते हैं बारह। अब आप देखिए एंटर करेंगे तो क्या उत्तर आ जाएगा, सात बारह सात दो। चौदह को आपने दो से डिवाइड किया, छत्तीस को आपने तीन से डिवाइड किया, अट्ठाईस को आपने चार से डिवाइड किया और बारह को आपने छः से डिवाइड किया, तो उत्तर आ जाएगा सात बारह सात दो। अब इसी में आप अगर मान लीजिए इसकी संख्या को कम कर देते हैं और आपने अपने दूसरे डेटा वेक्टर में आपने खाली दो और तीन संख्याएँ ली हुई हैं, अब आप देखिए इसको डिवाइड करेंगे तो क्या उत्तर आ जाएगा, ये दो और तीन सबसे पहले उठ करके चौदह और छत्तीस को डिवाइड कर देगा और उसके बाद में अट्ठाईस और बारह को डिवाइड कर देगा। और उसी तरीके से आप अगर यहाँ पर आप अगर इसमें से इसकी संख्या को दूसरे डेटा वेक्टर में तीन कर दें और पहले डेटा वेक्टर में चार कर दें तो देखिए आप करेंगे तो ये आपको क्या करेगा, दो तीन चार से ये चौदह छत्तीस और अट्ठाईस को क्रमशः डिवाइड कर देगा और बारह को ये दो से डिवाइड करके आपको लेकिन साथ में वार्निंग मैसेज भी दे देगा यहाँ पे कुछ गलती हो रही है, आप इसको समझने की कोशिश करिए। राइट, ओके, सो अब हम इस लेक्चर को यहाँ पे रोकते हैं। अब आपने देखा कि हमने यहाँ पे जब अपने दो डेटा Vectors को लिया है तो इसके ऑपरेशन कुछ अलग तरीके से होते हैं और उसका नियम बहुत ही आसान है कि जो भी डेटा Vectors की जो पोजीशंस हैं उनको आपस में मल्टीप्लाई करना होता है। लेकिन आपने ये भी ध्यान दिया कि जिस तरीके से आर इन ऑपरेशंस को कर रहा है ये थोड़ा सा अलग है, और इसीलिए मेरा उद्देश्य इस लेक्चर में ये बिल्कुल भी नहीं था कि मैं आपको आठ में से पाँच जाएगा तो कितना बचेगा ये समझाना, लेकिन मेरा उद्देश्य था कि आर आठ और पाँच को कैसे सब्ट्रैक्ट कर रहा है और आर किस तरीके से कार्य कर रहा है। तो जैसा मैंने पहले कहा था, हम जो सॉफ्टवेयर का काम करते हैं, सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करते हैं, क्यों करते हैं? जो हमारा कार्य है वो उस सॉफ्टवेयर को करना है, हमको सॉफ्टवेयर का कार्य नहीं करना है अभी। तो अब आर को जिस भाषा में समझाया गया है वह भाषा हमको समझनी है, जिससे कि हम जिस कार्य को करना चाहते हैं वो हम आर को उसी भाषा में समझा सकें।
और इसीलिए ये जो मैंने आपको छोटे-छोटे कमांड्स बताए हैं, इन कमांड्स का क्या आउटपुट आ रहा है इससे कोई बहुत ज़्यादा नहीं फ़र्क पड़ता है। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट आज के लेक्चर में ये है कि ये आउटपुट कैसे आ रहा है, कौन से ऐसे ऑपरेशन हो रहे हैं जिनसे हमारा यह आउटपुट आ रहा है, ये समझना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और चूँकि मैं स्टैटिस्टिक्स में काम करता हूँ तो मैं आपको ये इतना ज़रूर बता सकता हूँ कि हमारे स्टैटिस्टिक्स में बहुत सारे कैलकुलेशंस होते हैं जो जिनको अगर हम आर में अगर हम उसका प्रोग्राम लिखने की कोशिश करते हैं तो उनकी लंबाई बहुत कम हो जाती है और छोटे-छोटे कंप्यूटेशन हम बहुत ही आसानी से लिख सकते हैं। तो इसी उम्मीद के साथ में कि आप भी इसको सीखेंगे और यूज़ करेंगे। अब आज के लेक्चर के बाद में आपके पास अच्छा खासा होमवर्क है कि आप इसमें से इन्हीं वैल्यूज़ को लीजिए, इन्हीं ऑपरेशंस को देखिए और इनको अपने हाथ से करने की कोशिश करिए। लेकिन साथ में ये भी देखिए कि जो आप अपने कैलकुलेशंस मैनुअली कर रहे हो, अपने हाथ से कर रहे हो, वही क्या आर आपको दे रहा है। और मैंने यहाँ पे खाली दो ही डेटा वेक्टर लिए हैं जिनके ऊपर मैंने ऑपरेशन किया है, लेकिन आप दो से ज़्यादा डेटा वेक्टर लीजिए, आप तीन चार डेटा वेक्टर लीजिए, उसमें से हो सकता है कि आप उनकी जो लंबाई को भी आप वेरी कर सकते हैं। तीन डेटा वेक्टर आपने एक ही लंबाई के लिए, अगला आपने किसी छोटी लंबाई का ले लिया, फिर देखिए क्या होता है। तो आप इन चीज़ों की प्रैक्टिस करिए और हम आपको अगले लेक्चर में कुछ और कैलकुलेशन के साथ में फिर से मिलने आएंगे। तब तक के लिए गुड बाय।